दोस्तों, आज हम बहुत ही अलग तरीके से arhar ki dal को बना करके तैयार करेंगे। ये हमारे घर पर बनी हुई arhar ki dal है। यदि आप मार्केट वाली arhar ki dal लेना चाहते हैं तो मार्केट से भी यह arhar ki dal बहुत ही आसानी से मिल जाती है। सबसे पहले हमने एक प्याज ली है। प्याज को हम छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। कई लोग इन arhar ki dal को बहुत ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए बहुत सारी प्याज को डालते हैं, लेकिन आपको यहाँ पर बहुत ज़्यादा प्याज को नहीं डालना है। एक ही प्याज में आपका काम चल जाएगा। एक ही प्याज से इस arhar ki dal का बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाता है। कहीं-कहीं इस arhar ki dal को tuar ki dal भी बोलते हैं। आप इस तरीके से टुकड़ों में प्याज को कट कर लें। हमने सारी प्याज को अच्छे से कट कर लिया है और उसी के साथ में हम कुछ और चीज़ें लेंगे, यानी कि हमने तीन चार लहसुन की कलियां ली हैं। लहसुन की कलियों को भी हम इसी तरीके से छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। यकीन मानिए दोस्तों, सर्दियों के मौसम में arhar ki dal का बहुत ही अच्छा टेस्ट होता है। जब कभी भी आप arhar ki dal को बनाएं, ना ही बहुत ज़्यादा झंझट है और बहुत ही जल्दी बन करके यह तैयार हो जाती है और बहुत ज़्यादा इसमें चीज़ें डालने की ज़रूरत भी नहीं होती है, फिर भी बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होती है। और हमने दो हरी मिर्च ली हैं। तीखा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। हमने दोनों हरी मिर्च को भी अच्छे से छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है और हमने एक टमाटर लिया है। इसी तरीके से हम जो टमाटर को है, टमाटर को धो करके छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। देखो, हमने सारी चीज़ों को तैयार कर लिया है और एक बाउल में हम जो हमने दाल ली थी, दाल को हम इसमें डाल देंगे और दो तीन बार साफ पानी से अच्छे से धो लेंगे। हमें सिर्फ इसको धोना है और हमें इसको भिगो कर नहीं रखना है। यदि आप कोई और दाल बनाना चाहते हैं तो उस दाल को आप थोड़ी देर के लिए भिगो कर रखें, लेकिन इस दाल को आपको भिगोना नहीं है। यदि आप भिगो करके रख देंगे तो जो आपकी दाल है तुरंत ही घुल जाएगी। देखो, हमने इस तरीके से तीन चार बार साफ पानी से अच्छे से धो लिया था और इसके जो थोड़ी बहुत छिलके थे, छिलके भी निकल चुके हैं। हमारी दाल में थोड़ी बहुत छिलके रह गए हैं, फिर भी ये खाने में बेकार नहीं लगते हैं। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। कढ़ाई में हमने थोड़ा सा सरसों का ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है और अब हम इसमें एक चम्मच देसी घी डाल देंगे, जिससे हमारी दाल का बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाएगा। यदि आप घी में बनाना चाहते हैं तो घी में भी बना सकते हैं, यदि आप अकेले ऑयल में बनाना चाहते हैं तो अकेले ऑयल में भी बना सकते हैं। लेकिन हमने यहाँ पर थोड़ी-थोड़ी सी दोनों चीज़ें डाली हैं और इसमें हमने एक तेज पत्ता डाल दिया है और आधी चम्मच हमने साबुत जीरा डाल दिया है। इन दोनों चीज़ों को जब हमने चटकने दिया है तो हमने एक बड़ी इलायची ली है। इलायची को हमने इस तरीके से खोल करके ऑयल में डाल दिया है।
और हमारी सारी चीज़ें अच्छे से पक करके तैयार हो चुकी हैं। और जो हमने हरी मिर्च, लहसुन, प्याज कट करके रखे थे उनको भी हम इसमें डाल देंगे और तेज़ गैस पर दो मिनट इनको हम सॉफ्ट करेंगे। देखो हमने चम्मच से थोड़ा सा चला दिया है, दो मिनट में ही हमारी जो प्याज है सॉफ्ट होकर के तैयार हो जाएगी। हमें इसमें बहुत ज़्यादा कोई कलर लाने की ज़रूरत नहीं है, हमें इसमें थोड़ा सॉफ्ट ही करना है। हमारी प्याज अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है। अब हम इसमें टमाटर डाल देंगे और दो मिनट टमाटर को हम इसमें पकने देंगे और गैस को अब हम मीडियम कर देंगे। और जो हमारे टमाटर है, टमाटर भी थोड़ी सी तेल में फ्राई हो चुकी है और जो हमने दाल को धो करके रखा था उस arhar ki dal को भी इसमें हम डाल देंगे। यकीन मानिए दोस्तों, जब आप इस तरीके से बनाएंगे तो वो बहुत ही टेस्टी आपकी arhar ki dal बन करके तैयार होगी। मीडियम गैस पर एक दो मिनट हम दाल को भी तेल के साथ अच्छे से इसमें भून लेंगे और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे और हम इसमें थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे। यदि आप इसमें धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला डालना चाहते हैं तो वो भी डाल सकते हैं, लेकिन इसमें कोई बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है। इतने ही मसाले में आपकी जो दाल है बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार हो जाएगी। अब हम इसमें उसी कटोरी से तीन या चार कटोरी पानी डाल देंगे और अच्छे से हम इस तरीके से पानी को चला देंगे। आज की हमारी बहुत ही अच्छी दाल बन करके तैयार होगी। और हमने कुकर का ढक्कन ले लिया है। आप लोग सोच रहे होंगे कि आपने कुकर का ढक्कन उल्टा क्यों रख दिया है, लेकिन हमने इसमें उल्टा ढक्कन रखा है। हम इसमें थोड़ा सा घी या तेल लगा देंगे, जिससे जो हमारा कुकर का ढक्कन है ना ही बिल्कुल गंदा होगा और ना ही इससे बाहर पानी निकलेगा। जब पानी निकलता है तो आपकी गैस भी ख़राब हो जाती है और आपका कुकर भी ख़राब हो जाता है। जब आप इस तरीके से थोड़ा सा घी या ऑयल लगा देंगे तो बिल्कुल भी पानी बाहर नहीं निकलेगा। इसी तरीके से हम दो या तीन सीटी आने देंगे। देखो हमारे कुकर में अच्छे से सीटी आने लगी है और हमारा कुकर अच्छे से ठंडा हो चुका है। इसमें हमने थोड़ी सी हरी पत्ती डाल दी थी, इसमें हम ऊपर से थोड़ी सी हरी पत्ती और डाल देंगे।
और थोड़ी सी हमने हींग ले ली है। हींग को हम थोड़े से पानी में इस तरीके से अच्छे से घोल देंगे। यदि आपके पास पिसी हुई हींग हो तो आप उसे ऐसे ही डाल दें। जब आप बाद में हींग इसमें डालेंगे तो हींग का बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। देखो ये हमारी कितनी अच्छी दाल बन करके तैयार हो चुकी है, बिल्कुल तो घुली भी नहीं है, बहुत ही अच्छी दाल हमारी बन करके तैयार हो चुकी है। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। यकीन मानिए दोस्तों, इतनी टेस्टी आज की यह दाल बनी है कि आप एक बार इसको बना लेंगे तो हमेशा इसी तरीके से दाल बनाते रहेंगे। दोस्तों, हम आपको एक बार याद दिला दें, प्लीज़ यदि आपको हमारी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो आप एक लाइक ज़रूर करें। और जो हमने टमाटर डाले थे, टमाटर भी इसके गले नहीं हैं, बहुत ही अच्छी हमारे टमाटर पक करके तैयार हो चुकी हैं। इसे आप जब रोटी के साथ खाएंगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा इसका।